पार चार्चित दाकिरांने की पास हमने आ रही है क्या कहें नहीं है। पार चार्चित दाकिरांने की पास हमने आ रही है। किसी भी वादे को वो बुरा नहीं की है। इसलिए उसके हाथ में जितने पत्ते हैं वो सारे पत्ते खेल देना चाहिए। एक-एक करके चाहे आप सेटिजन से बिल को देख लीजिए। चाहे आप 10 प्रतिशत जो है सामानवर के लोगों के आरक्षिन के मामले को देख लीजिए। या फिर ये नेशनल औरेंटी नेशनल के मुद्दे को देख लीजिए। चार सीट दायर करने में आखिक इतना वक्त क्यों लिया गया। तो नाव से ठीक पहले या चार सीट दाखिल करने के पीछे मंसा क्या है। यह जो गंभीरता का कमी दिखाई देता है। वही गंभीरता की कमी जो है आरक्षिन के मामले में भी दिखाई देती है। वही गंभीरता की कमी जब GST का जो कैप है उसको बढ़ा करके जो 40 लाग किया गया है उसमें दिखाई देती है कुल मिला करके हम कह सकते हैं कि हर तरफ रस्टाचार, किसानों पर रत्याचार और जिस तरीके से विफल हो रहा है इस देश के छोटे व्यापारियों का कारोबार इस मुद्दे को छुपाने के लिए जखने के लिए यह जो जूट और लूट की सरकार है उस सरकार तरह तरह के जो है उसके द्वारा हफकंडे अपनाये जा रहे हैं लेकिन इस मामले में कोई कारवाई हो और हम सिर्फ यह चाहते हैं कि देश हित का यह मुद्दा है और देश हित के मुद्दे को लेकर के जिस तरीके से वीजेपी छाती कूटती है तो उसका सीरेसनस दिखाई देना चाहिए हम अब भी चुनवती देते हैं इस सरकार को और इनकी पुलिस को कि इस मामले में सनी देवल की फिल्म की तरह तारीक पे तारीक ना दिया जाए तो रित कारवाई करते हुए, स्पीडी ट्राइल करते हुए इस पूरे के पूरे मामले का निप्तारा किया जाए हम खुद हर सभाव में जाकर के बोले हैं कि हमको 15 लाग रुपया चाहिए, 2 करोण नौकरी चाहिए और इस देश के किसानों और मज़़ूरों का जो सवाल है इस देश के दलीतों, पिछरों, अती पिछरों और सामान वर के गरीब किसान और मज़़ूरों का जो सवाल है उन स वरोसे से उस आत्म विश्वास से हम कहते हैं कि आप इस कारवाई में अपनी सीरियसनेस दिखाइए, हर बार हर मंच बेजाकर के बोले हैं कि चार सीज दाखिल कीजिए, अभी भी चार सीज दाखिल हुआ है कि नहीं हुआ है, इस संबन में कोई ओफिसियल जानकारी हमारे पा देखिये, मेरे से डरने की बात नहीं है, मैं एक बहुत ही छोटा साधारन विक्ती हूँ, लेकिन इतना तेह है कि जिस तरीके से आपोजिसन की यूनिटी हो रही है, जिस तरीके से सपा और बस्पा उत्तर प्रदेश में साथ आए हैं, जिस तरीके से बिहार में एक महा कठ प्रफदन बनाने की बात हो रही है जिस तरीके से देश के दूसरे राज्यों में जिस तरीक अभिपक्ष के लोग जो ही कठा हो रहे हैं तो कहीं न कहीं यह सरकार घवराई हुई है और घवरा करके डिक्त करके जो है रंगसर करके अपने हाथ के सारे पुद्देश ने फिक सारा चाल यह चल चुकी है और इनका जो डिस्पिरेशन है कि हम किसी तरह से सत्ता में आ जाएं वो साफ साफ दिखती है इस संबन में बस हम एक बात कहना चाहिए बिल्कुल इत्मिनान से रहने की जरूरत है और यह तरह तरह का कार्ट खेलेंगे मंदिर मस्जित का कार्ट आरक्षन का कार्ट खेल चुके हैं नेशनल एंटिनेशनल का कार्ट खेलेंगे नकसल अरवन नकसल का कार्ट खेलेंगे इस सारा चीज की खेलेंगे क्योंकि इनके पास इस देश की जनता को कहने और बोलने के लिए कुछ नहीं है सिवाए पाकिस्तान, हिंदू और मुसलमा इसलिए इनको खेलने देने की ज़ुरत है मैं सिर्फ और सिर्फ देशवासों से अपील करना चाहता हूं कि आप सरकार पे दवाब बनाईए कि जनता का टेक्स का पैसा बरवाद नहीं हो इमिडियेटली इस मामले में कारवाई हो और आज 14 जनवरी है बसे पात कहेंगे चूर पिरियो उप्रेन्या न्यालय के दोरह, या दिल्ली कुलिस के दोरह इस संब्द में मुझे अभी तक कोई सुचना नहीं मीली है, नहीं किसी तरीका को कोई समन्जारी किया गया है, लेकिन अगर यह खबर सही है, कि सच्मुच पुलिस ने चार सीzuk दायर की है, तो हम सब से पहले पुलिस को और मुदी जी को बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं कि तीन साल के बाद जब वो जाने वाले हैं, उनकी सरकार जाने वाली है, इस मामले में चार सीट आई है, हलाकि हम लोग बार बार जो है 15.00 रुपए, 2.00 करोर नौकरी अच्छे दिन मांग रहे थे, ले इसके पीछे एक राजनितिक मंसा है, राजनितिक मंसा इस रूप में है कि सरकार हर मोर्चे पे विफल हो चुकी है, किसी भी बादे को वो पुरा नहीं की है, इसलिए उसके हाथ में जितने पत्ते हैं, वो सारे पत्ते खेल देना चाहती है, एक-एक करके चाहे आप की जा रही है, ताकि आने वाले चुनावी सभाओं में प्रधान मंतरी अपना भाशन दे सकें, उनके लिए ये सामगरी तयार की जा रही है, इस किसी भी मामले में ठोस कारवाई का कोई आधार दिखाई नहीं देता है, और सरकार खुद इस मामले में सीरियस नहीं गया, तो नाव से ठीक पहले या चारसी दाखिल करने के पीछे मंसा क्या है, यह जो गंभीरता का कमी दिखाई देता है, वही गंभीरता की कमी जो आरक्षन के मामले में भी दिखाई देती है, वही गंभीरता की कमी जब GST का जो कैप है, उसको बढ़ा करके जो 40 लाख किय उसमें दिखाई देती है कुल मिला करके हम कह सकते हैं कि हर तरफ रस्टाचार किसानों पर रत्याचार और जिस तरीके से विफल हो रहा है इस देश के छोटे व्यापारियों का कारोबार इस मुद्दे को छुपाने के लिए जखने के लिए जो जूट और लूट की सरकार है उस सरकार तरह-तरह के जो है उसके द्वारा हटकंडे अपनाये जा रहे हैं लेकिन इस मामले में कोई कारोई हो और हम सिर्फ ये चाहते हैं कि देश हित का यह मुद्दा है और देश हित के मुद्दे को लेकर के जिस तरीके से बीज़ेपी छाती कूटती है तो उसका सीरि ट्राइल करते हुए इस पूरे के पूरे मामले का निप्तारा किया जाए हम खुद हर सभाव में जाकर के बोले हैं कि हमको 15,00,00 रुपय चाहिए दो करोर नौकरी चाहिए और इस देश के किसानों और मजदूरों का जो सवाल है इस देश के दलितों पिछरों अति पिछरों और समानिवर के गरीब किसान और मजदूरों का जो सवाल है उन सवालों को हम उठाते रहेंगे चार सीड तो क्या आप जेल में भी डाल देंगे तब भी हम आपकी इस गीदर भवक्ती से घवराने वाले नहीं हैं हमको इस देश के समिधान में और इस देश की नाइक प्रक किरिया पेर पूरा भरोसा है और उस भरोसे से उस आत्म विश्वास से हम कहते हैं कि आप इस तार्वाई में अपनी सीरियसनस दिखाईए हर बार हर मन्च बे जाकर के बुले हैं कि 4 सीड दाखिल कीजि स अभी भी चार्षित दाखिल हुआ है कि नहीं हुआ है इस संबन में कोई ओफिसियल जानकारी हमारे पास नहीं है अगर हुआ है तो ये बहुत खुशी की बात है और सरकार इसमें गंबिर्टा दिखाते हुए कारवाई करे उसे इसमें कोई दिक्कत नहीं है इतनी बात मैं आप लोगों को गहना को लगता है कि आपके बारे में चुनाव लड़ने की बात केजिए इससे डर करके सरकार ने चार्षित फाइल करने के तयारी किया है देखिये मेरे से डरने की बात नहीं है मैं एक बहुत ही छोटा साधारन विक्ती हूँ लेकिन इतना तय है कि जिस तरीके से आप पोजिशन की यूनिटी हो रही है जिस तरीके से सभा और बस्पा उत्तर प्रदेश में साथ आये है जिस तरीके से बिहार में एक महा कठ्मदन बनाने की बात हो रही है जिस तरीके से देश के दूसरे राज्यों में जिस तरी अभिपक्ष के लोग इकठा हो रहे हैं तो कहीं न कहीं यह सरकार घवराई हुई है और घवरा करके, डिक करके, रंगसर करके अपने हाथ के सारे पतेश ने फिक दी है सारा चाल यह चल चुकी है और इनका जो डिस्पिरेशन है कि हम किसी तरह से सत्ता में आ जाएं वो साफ साफ दिखती है इस संबन में बस हम एक बात कहना चाहें बिल्कुल इत्मिनान से रहने की जरूरत है और यह तरह तरह का कार्ट खेलेंगे सिवाए पाकिस्तान, हिंदू और मुसल्मान की इसलिए इनको खेलने देने की जरूरत है मैं सिर्फ और सिर्फ देशवासों से अपील करना चाहता हूँ कि आप सर्कार पे दवाब बनाईए कि जनता का टेक्स का पैसा बरवाद नहीं हो इमिडेटली इस मामले में कारवाई हो और आज 14 जनवरी है बसे बात कहेंगे चूरा दही खाना है और चोरी कर रहे है चोकिदार को उसके गद्धी से हटाना है